नमस्कार दोस्तों, मैं रोहन शर्मा स्वागत करता हूं सभी का आपके अपने चैनल Jyotish & Vastu में। कैसे हैं आप सभी? आज हम यहां पर बात करने वाले हैं एक बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक के बारे में। हम आज यहां पर बात करने वाले हैं राहु और केतु के राशि परिवर्तन का 12 राशियों पर किस तरह से प्रभाव पड़ेगा इसके बारे में। मैं स्पेशली आपको बताने वाला हूं कि राहु और केतु के राशि परिवर्तन से आपके जीवन में क्या खुशखबरी मिलने वाली है। देखिए, दुख और गम तो पार्ट ऑफ द लाइफ है और वो तो ग्रहों ने देना ही देना है, वो उनका बेसिक काम है। बट राहु और केतु के राशि परिवर्तन से कौन-कौन सी चीजें सुधरने वाली हैं, कौन-कौन सी चीजें अच्छी होने वाली हैं, उस चीज पर हम फोकस करेंगे और उस चीज को मैं बताने की कोशिश करूंगा जिससे कि आप सभी को फायदा मिले और आप सभी अपने आप को बैलेंस करने की कोशिश जरूर कर लें। सो, सबसे पहले बात कर लेते हैं यहां पर मेष राशि के बारे में। मैं दोनों का कंबाइंड कैलकुलेशन यहां पर बता रहा हूं और जो राशि मैं बता रहा हूं ये मून साइन के ऊपर आधारित है, इस बात का ध्यान रखिएगा। राहु और केतु का राशि परिवर्तन मेष राशि के लिए क्या खुशखबरी लेकर के आ रहा है, इसको थोड़ा सा समझने की और एनालिसिस करने की कोशिश करते हैं। सो, मेष राशि के लिए यहां पर देखा जाए तो मेष राशि ये समय तीर्थ यात्राओं पर ट्रैवल करने के लिए बहुत अच्छा है। ये समय किसी भी तरह की स्पिरिचुअल जर्नी के लिए तो काफी ज्यादा अच्छा दिखाई देता है। तो लंबे समय से कोई मन्नत आपकी पूरी नहीं हो पा रही थी, लंबे समय से किसी जगह पर आप अपनी मन्नत को पूरा नहीं कर पा रहे थे, तो अब ये समय बन चुका है जहां पर आप अपनी मन्नत पूरी कर सकते हैं और साथ ही साथ अपनी चीजों को अच्छा करने का एक संभव प्रयास यहां पर जरूर कर सकते हैं। यह आपके लिए बहुत ही ज्यादा अच्छा रहेगा। इसके साथ साथ यहां पर देखा जाए तो मेष राशि ये समय अपने अभिमान से आपको नीचे उतरने का समय है। जी हाँ, इस समय में अपने अभिमान को अपने ऊपर हावी मत होने दीजिएगा, इस बात का विशेष ध्यान रखिएगा, नहीं तो बड़ी चोट लग सकती है। जी हाँ, बड़ा नुकसान हो सकता है, इस बात का ध्यान रखिएगा। तो अगर आपने इस चीज को संभाल दिया तो आप एक बड़े नुकसान से अपने आप को बचा सकते हैं। इस तरह के भी योग यहां पर बनते हैं जो कि आपके लिए काफी ज्यादा अच्छे रहेंगे। इसके अलावा यहां पर देखा जाए तो मेष राशि स्पेशली आपके इसलिए ये समय जो रहेगा ये अपने आप को एक्सप्लोर करने का, एजुकेशन में आगे कुछ पढ़ाई करने का, विदेश जाकर के कोई कोर्स करने का भी यहां पर काफी ज्यादा अच्छा दिखाई देता है। तो अगर आप सभी फॉरेन जाना चाहते हैं और फॉरेन जाकर के कोई स्टडी करना चाहते हैं, एजुकेशन सेक्टर में कुछ नया करना चाहते हैं, तो जरूर आप कर सकते हैं। ये समय आपके लिए बहुत अच्छे परिणाम लेकर के आता हुआ नजर आता है।
तो यहाँ यहाँ पर आप सभी को फायदा मिलेगा मेष राशि। उम्मीद करता हूं कि इस फायदे को आप जरूर उठाएंगे और अपने आने वाले समय को जरूर बैलेंस करते हुए नजर आएंगे। राहु और केतु के राशि परिवर्तन के 30 दिनों के बाद ये सारे रिजल्ट्स आपके लिए अप्लाई होना शुरू हो जाएंगे, इस बात का विशेष ध्यान रखिएगा। और साथ ही साथ इसमें कोई शुभ संकेत, कोई शुभ समाचार बहुत जल्दी आपको देखने को मिलेगा। स्टूडेंट्स के लिए तो यह समय बहुत ही ज्यादा अच्छा दिखाई देता है, कहीं कोई नेगेटिविटी मुझे नहीं दिखाई देती। अब बात कर लेते हैं यहां पर वृषभ राशि वालों के लिए। वृषभ राशि, ये जो समय रहेगा ये आपके लिए लंबे समय से चली आ रही परेशानियों को दूर करने का समय है। वृषभ राशि फॉरेन लैंड से कुछ बड़े बेनिफिट्स देने का समय यहां पर दिखाई देता है। साथ ही साथ ये समय में आप सभी मेंटली और फिजिकली अपने आप को बैलेंस कर सकते हैं। इस तरह के योग यहां पर बनते हैं। सफलता मिलते हुए दिखाई देगी। दुश्मनों से आप अपने आप को छुटकारा देखेंगे और दुश्मनों से विजय प्राप्त करते हुए नजर आएंगे। इस तरह के भी योग यहां पर दिखाई देते हैं। कोई बहुत पुरानी इच्छाएं, अभिलाषाएं जो पूरी नहीं हो पा रही थी, वो यहां पर आपकी पूरी हो सकती है। इस तरह के योग यहां पर आपके जरूर बनते हुए दिखाई देते हैं। सो ओवरऑल देखा जाए तो वृषभ राशि आपके लिए भी कई अच्छे संकेत यहां पर दिखाई देते हैं। सिर्फ एक ही चीज है, खर्चे थोड़े से बढ़ेंगे, अपने एक्सपेंसेस को थोड़ा सा कंट्रोल में रखिएगा तो चीजें और बेहतर होते हुए नजर आएगी। अब बात कर लेते हैं यहां पर मिथुन राशि के लिए। मिथुन राशि, ये जो समय है आपका, ये परेशानियों से अपने आप को दूर करने का समय है। लंबे समय से चली आ रही परेशानियों से छुटकारा मिला करके और खुशियां प्राप्त करने का समय यहां पर आपका दिखाई देता है। मिथुन राशि, ये समय कहीं ना कहीं प्रॉपर्टी के विवाद से अपने आप को दूर करने का समय है। प्रॉपर्टी में अगर कोई विवाद चल रहा था जो ठीक नहीं हो पा रहा था, तो अब यहां पर प्रॉपर्टी के विवाद से आपको छुटकारा मिल जाएगा। इस तरह के योग यहां पर बनते हैं। पारिवारिक रिश्तों में कहीं कोई टकरार, कोई रुकावट, कोई परेशानी देखने को मिल रही थी तो वो यहां पर सॉल्व हो सकती है। इस तरह के योग यहां पर बनते हैं। और इसी के साथ साथ परिवार में कोई खुशियां आने के संकेत भी यहां पर दिखाई देते हैं और डेफिनेटली कोई ना कोई अच्छी चीज आपको देखने को मिल जाएगी। अगर आप नेता हैं, राजनेता हैं, अभिनेता हैं या किसी बड़े पद पर काम करते हैं तो आपको कुछ अच्छे अचीवमेंट देखने को मिल सकते हैं। उन्नति का ग्राफ यहां पर खुलता है और बड़े लेवल पे आप अपने आप को लेकर के जा सकते हैं। इस तरह के भी योग बहुत ज्यादा स्ट्रांग दिखाई देते हैं। उम्मीद करूंगा कि आपके लिए भी ये समय काफी ज्यादा अच्छा रहे। अब बात कर लेते हैं यहां पर कर्क राशि वालों के लिए। कर्क राशि वालों के लिए यह समय ऐसा है जैसे आपने बहुत सारे पाप करके पुण्य का रास्ता अपना लिया हो, कुछ उसी तरह का समय यहां पर दिखाई देता है।
मेहनत के कठिन परिश्रम के फल जो अब तक नहीं मिल पा रहे थे वो अब मिलना शुरू हो जाएंगे। और साथ ही साथ ये समय है जहां पर आप सभी काम के क्षेत्र में बहुत तरक्की, बहुत उन्नति हासिल करते हुए नजर आएंगे। भाग्य का साथ मिलेगा, फॉरेन जाने के भी चांसेस बहुत अच्छे बनते हैं। कर्क राशि, definitely there is a strong chance कि कोई ना कोई फॉरेन ट्रैवल आपका हो सकता है, इस तरह के योग बनते हैं। साथ ही साथ मदद आपको मिल जाएगी किसी की, अगर मदद चाहते हैं तो अपने काम को और अच्छा कर सकते हैं, अपने आप को बैलेंस कर सकते हैं। इस तरह के योग काफी ज्यादा अच्छे दिखाई देते हैं। सो ओवरऑल देखा जाए तो डेफिनेटली ये समय आपके लिए, पैसों के लिए, फाइनेंशियली, रिलेशनशिप वाइज हर तरह से अच्छा समय दिखाई देता है। अब बात कर लेते हैं यहाँ पर सिंह राशि के लिए। सिंह राशि, ये समय जो रहेगा ये आप सभी के लिए बैलेंस्ड होकर के चलने का समय है। नापा तुला समय जिसको हम कहते हैं, मतलब कि सारी चीजों को ध्यान रख रख करके आगे बढ़ने का समय है। इस समय में किसी भी तरह की लापरवाही आपको नुकसान दे सकती है। लापरवाही नहीं करेंगे तो कई सारी चीजें अच्छा करने के भी चांसेस यहां पर बनते हैं। पिताजी के साथ संबंध अगर खराब चल रहे थे तो ये संबंध सुधारने का समय यहां पर आ चुका है। बिजनेस में कोई बहुत ज्यादा लॉसेस चल रहे थे तो वो लॉसेस को कवर करके अपने बिजनेस को एक एवरेज लेवल पे सेट करने का ये समय आ चुका है। इस तरह के योग यहां पर दिखाई देते हैं। साथ ही साथ यहां पर देखा जाए सिंह राशि तो ये समय है जहां पर आप लंबी दूरी की यात्राएं कर सकते हैं और शादी अगर नहीं हुई है तो शादी करने का भी समय आपका बहुत अच्छा दिखाई देता है। और इसी के साथ साथ पैसों के लेन देन में थोड़ी सी आपको सावधानी रखनी है और किसी के ऊपर ब्लाइंडली ट्रस्ट नहीं करना है, इस बात का आपको विशेष ध्यान रखना है। बात कर लेते हैं यहां पर कन्या राशि के लिए। कन्या राशि, यह समय आपके लिए इन्वेस्टमेंट का बहुत अच्छा समय है, निवेश करने के लिए बहुत अच्छा समय है, शेयर मार्केट में काम करने के लिए बहुत अच्छा समय है और साथ ही साथ आप सभी के रिलेशनशिप को स्टेबल करने के लिए भी बहुत अच्छा समय दिखाई देता है। कहीं पर बहुत अच्छे शुभ समाचार भी मिलेंगे तो कहीं पर कोई बड़ा नुकसान भी हो सकता है, इसलिए बैलेंस करके चलना बहुत ज्यादा जरूरी रहेगा। नए सोशल सर्कल बन सकते हैं, नया आप लोगों के संपर्क में आ सकते हैं, इस तरह के योग यहां पर बनते हैं। और साथ ही साथ ये समय किसी के साथ मिलजुल करके आगे बढ़ने का समय है और अपने जीवन को संतुलित करने का समय आपका यहाँ पर बनता है। सो संघर्ष को बैलेंस करना और मेहनत के साथ आगे बढ़ना, यह आपके जीवन का मूल मंत्र यहां पर दिखाई देता है। बात कर लेते हैं तुला राशि के लिए। तुला राशि, ये समय आपके लिए स्वयं को तनाव से मुक्त करने का समय है। बहुत लंबे समय से तुला राशि वाले तनाव में थे, बहुत लंबे समय से किसी न किसी स्ट्रेस में आप जी रहे थे, तो वो स्ट्रेस अब आपके जीवन से दूर होता हुआ नजर आता है। कोर्ट कचहरी के मैटर में पूरी तरह से सफलता मिलते हुए यहां पर दिखाई देती है और साथ ही साथ मेहनत का बहुत अच्छा परिणाम आपको दिखाई देता है। इस तरह के योग यहां पर बनते हैं।
आप सभी को सेहत के मामले में थोड़ी सी सावधानी यहाँ पर रखनी है। सेहत के मामले में किसी भी तरह की लापरवाही ना करें, इस बात का विशेष ध्यान रखिएगा। इसके अलावा यहाँ पर देखा जाए तो ये समय नए संबंध बनाने का बहुत अच्छा है और अपने संबंधों को एस्टेब्लिश करके अपने संबंधों को स्ट्रांग करने का भी काफी ज्यादा अच्छा समय है। और ये समय आपके लिए थोड़ा सा समझदारी के साथ आगे बढ़ने का, किसी के साथ राय सलाह लेकर के, मशवरा लेकर के आगे बढ़ने का समय है, इस बात का ध्यान रखिएगा। सेहत को लेकर के थोड़ा सा सचेत रहने की जरूरत है। इसके अलावा यहां पर देखा जाए तो ओवरऑल ये समय प्रॉफिट का है, ये समय ग्रोथ का है और एक अच्छी ग्रोथ आप अपने जीवन में जरूर देख पाएंगे। बात कर लेते हैं यहां पर वृश्चिक राशि के लिए। वृश्चिक राशि, ये समय जो रहेगा ये समय आपके लिए बहुत अच्छा है। विदेश यात्राओं पर जाने के लिए समय काफी ज्यादा अच्छा है। अपने आप को ऋण मुक्त करने के लिए बहुत अच्छा समय है। मतलब कि बहुत ज्यादा कर्ज अगर आपने ले रखा है, कर्ज से मुक्त होना चाहते हैं तो ये समय आपका फायदा उठाने का समय है। इस समय में जितना फायदा उठा लें उतना ज्यादा अच्छा रहेगा। अपने दिमाग का सही इस्तेमाल करने का समय आपका आ चुका है। अभी नहीं तो कभी नहीं, इसीलिए इस समय का जितना सही उपयोग करेंगे उतना अच्छा रहेगा। स्टूडेंट्स के लिए ये समय बहुत अच्छा दिखाई देता है। स्टूडेंट्स किसी अच्छी चीज में इन्वॉल्व होकर के अपने समय को और अच्छा बना सकते हैं। इस तरह के योग यहाँ पर बनते हैं। काम के लिहाज से प्रोफेशनली भी देखा जाए तो ये समय आपको प्रॉफिट देता हुआ दिखाई देता है और प्रॉपर्टी खरीद सकते हैं, गाड़ी खरीद सकते हैं और कुछ अच्छे लग्जरी की तरफ आप अपने आप को इन्वॉल्व कर सकते हैं। इस तरह के योग यहाँ पर बनते हैं। अब बात कर लेते हैं यहाँ पर अगली राशि धनु राशि के लिए। धनु राशि, ये समय आपका बदलाव का समय है। करियर में, जॉब में, बिजनेस में कोई बदलाव चाहते हैं तो ये समय बदलाव देता हुआ दिखाई देता है। ट्रांसफर के योग बहुत अच्छे बनते हैं, डिपार्टमेंट चेंज के योग बहुत अच्छे बनते हैं, जॉब चेंज के योग बहुत अच्छे बनते हैं। बहुत लंबे समय से आप कोई जॉब चेंज करने की कोशिश कर रहे थे और नहीं कर पा रहे थे तो यहां पर यह समय है जहां पर आपका चेंज होने का समय काफी ज्यादा अच्छा बन जाता है। एंड डेफिनेटली ये चेंज आपके जीवन में खुशियां लेकर के आएगा। इस तरह के योग यहां पर बनते हैं। मेहनत बहुत ज्यादा करना पड़ेगा और संयम रख करके ही आगे बढ़ना होगा, इस बात का विशेष ध्यान रखिएगा ताकि आप सभी को किसी भी तरह से कोई नुकसान देखने को ना मिले। इस बात का विशेष ध्यान रखिएगा। ये समय रिलेशनशिप के लिए बहुत ज्यादा अच्छा समय है। शादी नहीं हुई है तो शादी करने के लिए ये समय काफी ज्यादा अच्छा दिखाई देता है और बहुत अच्छे लेवल पे आप अपने आप को आगे बढ़ा सकते हैं। एजुकेशन सेक्टर में आप डेफिनेटली बहुत आगे बढ़ सकते हैं। स्टूडेंट्स के लिए समय काफी अच्छा है और बहुत अच्छे परिणाम स्टूडेंट्स को यहाँ पर मिलते हुए नजर आते हैं। इस तरह के योग बन रहे हैं, तो इन सारी चीजों में आप एफर्ट डालें, आपको अच्छे रिजल्ट्स जरूर देखने को मिल जाएंगे।
बात कर लेते हैं यहाँ पर मकर राशि के लिए। मकर राशि, ये समय मान सम्मान का है। मकर राशि, ये समय अपनी पुरानी गलतियों को सुधारने का है। अपने पारिवारिक मतभेद को दूर कर कर पारिवारिक रिलेशनशिप को अच्छा बनाने का समय है और अपने काम में कोई तरक्की पाने का समय है। यहाँ पर शनि की साढ़े साती का आखिरी फेज अब आपको प्रॉफिट देना शुरू करेगा। अब आपके भाग्य का रास्ता खुलता हुआ नजर आएगा और चीजें आपके लिए बेहतर होते हुए नजर आएंगी। कोई वाहन परचेज करना चाहते हैं, कोई प्रॉपर्टी परचेज करना चाहते हैं तो भी आप परचेज कर सकते हैं। मेहनत के परिणाम बहुत अच्छे मिलेंगे। इस तरह के योग यहां पर बन रहे हैं। उम्मीद करता हूं कि आपके लिए समय अच्छा जाता हुआ नजर आए। बात कर लेते हैं यहां पर कुंभ राशि के लिए। कुंभ राशि, ये समय आप सभी के लिए रिश्तों को लेकर के थोड़ा सा सचेत रहने का समय है और साथ ही साथ बहुत ज्यादा बैलेंसिंग समय यहां पर दिखाई देता है, जहां पर कुछ चीजें पॉजिटिव होंगी तो कुछ चीजें नेगेटिव भी होंगी। इसीलिए आप सभी को बिल्कुल डिसिप्लिन के साथ आगे बढ़ना है और इसी के साथ साथ पैसों के लेन देन में थोड़ी सावधानी रखनी है और फाइनेंशियली अपने आप को स्टेबल बनाने की कोशिश जरूर करें। प्रॉपर्टी खरीदने की योग कुंभ राशि काफी ज्यादा अच्छे दिखाई देते हैं, तो अगर आप कोई प्रॉपर्टी परचेस करना चाहते हैं तो डेफिनेटली आप कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। रिस्क लेने की टेंडेंसी छोड़ दीजिएगा, इस बात का विशेष ध्यान रखिएगा ताकि आप सभी को कोई भी नुकसान ना देखने को मिले और आप किसी भी तरह की परेशानी में अपने आप को ना उलझाएं, इस बात का ध्यान रखिएगा। इसके अलावा पुरानी लंबी समस्याओं को दूर करने का समय है और ट्रैवल के लिए भी समय आपका काफी ज्यादा अच्छा दिखाई देता है। आप सभी को अच्छे परिणाम देखने को मिल जाएंगे। बात कर लेते हैं यहां पर मीन राशि के लिए। मीन राशि, पैसों के मामले में समय काफी ज्यादा अच्छा दिखाई देता है। अपने काम को बैलेंस करने के लिए समय काफी ज्यादा अच्छा दिखाई देता है। नई जॉब, नए करियर, नए बिजनेस में अगर आप इन्वॉल्व होना चाहते हैं तो भी ये समय आपको बहुत अच्छे रिजल्ट देता हुआ दिखाई देता है। इसी के साथ साथ यहां पर देखा जाए तो ये समय है अपने आप को मैच्योर बनाने का और साथ ही साथ किसी की सलाह मशवरा के साथ अपने आप को आगे बढ़ाने का। इसी के साथ साथ यहां पर देखा जाए तो इस समय में मीन राशि आप सभी किसी न किसी खुशखबरी को भी देखते हुए महसूस करेंगे। इस तरह के योग यहां पर बनते हैं। लंबी दूरी की यात्राएं यहां पर कर सकते हैं, इस तरह के योग यहां पर बनते हैं। स्टूडेंट्स के लिए ये समय काफी ज्यादा अच्छा है। आप सभी को कुछ अच्छी अपॉर्चुनिटीज देखने को मिल जाएंगी। और अगर आपकी शादी नहीं हुई है और शादी करना चाहते हैं तो इसके लिए भी ये समय आपका बहुत अच्छा दिखाई देता है। डेफिनेटली आप सभी को अच्छा परिणाम देखने को मिल जाएगा। सो ओवरऑल अगर यहाँ पर देखा जाए तो ये समय आपके लिए काफी ज्यादा सक्सेस को लेकर के आता है और आप सभी बारह राशियों के लिए Rahu-Ketu का परिणाम कई सारी पॉजिटिव चीजों की तरफ आपको इंडिकेट करता हुआ नजर आता है। उम्मीद करता हूं कि आप सभी इसी तरह से अपने समय को अच्छा करने की कोशिश करेंगे, अपने आप को बैलेंस करने की कोशिश करेंगे और साथ ही साथ समय के साथ आगे बढ़ने का प्रयास जरूर करेंगे। वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा, बेल आइकन पे जरूर से क्लिक करिएगा। कुछ पूछना चाहते हैं, कुछ जानना चाहते हैं, अपने बारे में कुछ भी समझना चाहते हैं, आप मुझसे संपर्क कर सकते हैं। मैं पूरी पूरी कोशिश करूंगा आप सभी की हर संभव मदद यहां पर कर सकूं। धन्यवाद।